जय हिंद। संसद में महिला आरक्षण बिल को पेश किया गया है। यह महिला आरक्षण बिल लोकसभा तथा विधानसभा में महिलाओं की जो संख्या को बढ़ाने के लिए पेश किया गया है। इसको 19 सितंबर 2023 को संसद में अंदर पेश किया गया है। जो ये महिला आरक्षण बिल है, इसको नारी शक्ति वंदन अधिनियम के नाम से जाना जाएगा। नारी शक्ति वंदन अधिनियम लोकसभा के अंदर 180 सीटें महिलाओं के लिए रिजर्व होंगी तथा विधानसभा में 33% सीटें महिलाओं के लिए रिजर्व करनी होंगी। इस अधिनियम में यह बताया गया है कि महिलाओं की भागीदारी संसद के अंदर और बढ़ाने के लिए लागू किया जाए। लोकतंत्र में महिलाओं की भागीदारी अधिक से अधिक हो, इसके लिए 33% सभी सीटें विधानसभा और लोकसभा के अंदर 33% सीटें महिलाओं के लिए रिजर्व रखी जाएंगी। इसी अधिनियम के अंदर यह पूरा बताया गया है। तो फ्रेंड, आज हम इसी वीडियो में नारी शक्ति वंदन अधिनियम के बारे में चर्चा करेंगे और जानेंगे कि यह अधिनियम कैसा है और इसके बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य भी जानेंगे। तो फ्रेंड, मैं keshav अपने YouTube channel study with keshav पर आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। तो फ्रेंड, आइए वीडियो शुरू करते हैं। नारी शक्ति वंदन अधिनियम। फ्रेंड्स, नारी शक्ति वंदन अधिनियम संसद के विशेष सत्र के अंदर इसको लाया गया है। संसद का विशेष विशेष सत्र 18 सितंबर से लेकर 22 सितंबर 2022 तक रहेगा। यह लगभग 5 दिन का विशेष सत्र बुलाया गया है। 5 दिन के विशेष सत्र के अंदर काफ़ी महत्वपूर्ण बिलों को लागू किया जाएगा। फ्रेंड, जो यह अधिनियम है यह संसद भवन के नए संसद भवन के अंदर लागू किया गया, पेश किया गया है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये वाला संसद भवन है जो नया संसद भवन है और ये वाला संसद भवन है जो पुराना संसद भवन है। पुराने संसद भवन को अब संविधान भवन के नाम से जाना जाएगा। फ्रेंड, किस नाम से जाना जाएगा? संविधान भवन के नाम से जाना जाएगा पुराने संसद भवन को। और जो नए संसद भवन है उसको सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत बनाया गया था। जो नया इस नए संसद भवन का जो पहला अधिनियम है वो नारी शक्ति वंदन अधिनियम है जो इस संसद के अंदर पेश किया गया है। इसके अब से सभी संसदीय कार्यवाही नए संसद भवन के अंदर ही किया जाएगी और पुराने वाले संसद भवन को संविधान भवन के रूप में, म्यूजियम के रूप में परिवर्तित किया जाएगा। आप ये देख सकते हैं ये वाला नया संसद भवन है। फ्रेंड, नए संसद भवन की पूरी डिटेल वीडियो मेरे YouTube channel study with keshav पर है, आप वहां से जाके इसको देख सकते हैं। फ्रेंड, आगे देखते हैं। फ्रेंड्स, संसद के तीन सत्र तीन सत्र मुख्यतः होते हैं। पहला होता है बजट सत्र होता है जो जनवरी से फरवरी के और मई के मध्य होता है। दूसरा होता है जो मानसून सत्र होता है जुलाई अगस्त और सितंबर के मध्य होता है। और तीसरा होता है शीतकालीन सत्र जो नवंबर और दिसंबर के मध्य होता है। यानी कि जो पहला सत्र होता है फ्रेंड वो होता है बजट सत्र होता है।
दूसरा होता है फ्रेंड मानसून सत्र होता है। तीसरा होता है जो शीतकालीन सत्र होता है फ्रेंड। कौन सा सत्र होता है? इस प्रकार कुल मिला के संसद के तीन सत्र होते हैं, बजट, मानसून और सत्र। और किन्हीं विशेष परिस्थितियों के अंदर एक विशेष सत्र बुलाया जाता है, है जो सरकार के द्वारा बुलाया जाता है। जो भी सरकार पक्ष, जो भी सरकार शासन के अंदर रहती है उसके द्वारा संसद का विशेष सत्र बुलाया जाता है। जो फ्रेंड संसद का विशेष सत्र है वो आर्टिकल 85 वन के तहत बुलाया जाता है फ्रेंड। ये भी प्रमुख है फ्रेंड, संसद का विशेष सत्र कब बुलाया जाता है? ये आर्टिकल 85 वन के तहत बुलाया जाता है सरकार के द्वारा, जब किसी भी कोई विशेष कानून बना हो, बनाना हो या अधिनियम लागू करना हो, उसके तहत विशेष सत्र बुलाया जाता है सरकार के द्वारा। तो फ्रेंड आइए अब हम वीडियो में देखते हैं कि नारी शक्ति वंदन अधिनियम क्या है। नए संसद भवन की लोकसभा की कार्यवाही के पहले दिन ही केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल अर्जुन राम मेघवाल ने नारी शक्ति वंदन अधिनियम को संसद के सामने पेश किया है। यह महिलाओं के आरक्षण के अंदर जो संशोधन करने के लिए नारी शक्ति वंदन अधिनियम को लाया गया है। इस दौरान मेघवाल ने बताया कि महिला सशक्तिकरण से संबंधित यह बिल है, यानी कि महिलाओं की भागीदारी लोकतंत्र के अंदर बढ़ाने के लिए यह बिल को ला, लाया गया है। इस बिल के माध्यम से आर्टिकल दो सौ उनचालीस डबल ए, तीन सौ तीस ए, तीन सौ बत्तीस ए और तीन सौ चौंतीस ए में संशोधन किया जाएगा, यानी कि कुल मिला के चार आर्टिकलों के अंदर संशोधन किया जाएगा नारी शक्ति वंदन अधिनियम के तहत। नारी शक्ति वंदन अधिनियम के लागू हो जाने पर हमें महिलाओं को लोकतंत्र के अंदर 33% सीटें रिजर्व रखी जाएंगी महिलाओं के लिए लोकसभा और विधानसभाओं के अंदर। इससे महिलाओं के विकास में और उनके सशक्तिकरण के बारे में भी काफ़ी बढ़ावा देखने को मिलेगा। आगे देखते हैं फ्रेंड्स, नारी शक्ति वंदन अधिनियम को पारित हो जाने के बाद में वर्तमान के अंदर जो महिला सांसद हैं वो हैं 82 जो संसद के मेंबर, और महिला शक्ति वंदन अधिनियम के लागू हो जाने के बाद में महिलाओं की संख्या हो जाएगी 181, यानी कि संसद के अंदर महिलाओं की संख्या हो जाएगी 181, 181। वर्तमान में 82 महिलाओं की संख्या है, वर्तमान में 82 संख्या है और आगे जब नारी शक्ति वंदन अधिनियम कानून बन जाएगा तब 181 संख्या हो जाएगी महिलाओं की। तो फ्रेंड आइए अब हम देखते हैं कि जो नारी शक्ति वंदन अधिनियम है उसमें क्या-क्या प्रावधान है। केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने बताया कि इस संसद इस अधिनियम के बारे में सबसे पहला जो अधिनियम है, जो आर्टिकल है दो सौ उनचालीस डबल ए, इसके माध्यम से तैंतीस फीसदी सीटें national capital territory of Delhi के लिए महिलाओं के लिए रिजर्व रखी जाएंगी, यानी कि तैंतीस फीसदी सीटें हैं जो नेशनल कैपिटल टेरिटरी है, यानी कि दिल्ली के अंदर महिलाओं के लिए रिजर्व रखी जाएंगी आर्टिकल दो सौ उनचालीस डबल ए के तहत।
दूसरा आर्टिकल है तीन सौ तीस आठ, तीन सौ तीस ए के मद, के माध्यम से एससी और एससी एसटी के लिए संसद में महिलाओं के लिए जो प्रावधान पहले था उसे तैंतीस फीसदी आरक्षण होगा। यानी कि 330 ए आर्टिकल के तहत एससी एसटी की महिलाओं के लिए संसद में 33% सीटें रिजर्व रखी जाएंगी, यानी कि आरक्षित रखी जाएंगी। 332 ए के तहत राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए 33% आरक्षण रखा जाएगा। यानी कि जो राज्य की विधानसभा होती है उनमें भी महिलाओं की संख्या 33% रखी जाएगी, आर्टिकल 332 के तहत है। दूसरा है 334 ए के तहत एक नया कोला जोड़ा जाएगा, यानी कि नया अधिनियम जोड़ा जाएगा जिसमें महिलाओं के आरक्षण की अवधि 15 साल तक होगी और उसे आगे बढ़ाने के अधिकार संसद के पास होगा। यानी कि जो महिलाओं की संख्या बढ़ाई जा रही है 33%, ये वर्तमान में 15 साल तक रहेगी और बाद में इसे संसद के द्वारा और अधिक इनकी संख्या में बढ़ोतरी की जा सकती है। अभी पाँच में से महिलाओं की संख्या 82 है। जब यह संशोधन होगा तब इनकी संख्या 181 हो जाएगी। जब यह अधिनियम कानून बन जाएगा तब महिलाओं की संख्या 181 हो जाएगी, यानी कि 33% पूरी महिलाओं के लिए रिजर्व हो जाएंगी। फ्रेंड, ये जो नारी जो महिला आरक्षण बिल है आज से पहले भी काफ़ी बार संसद के अंदर लागू हो को पेश किया गया लेकिन लागू नहीं हो पाया। सबसे पहले यह बिल उन्नीस सौ छियानवे के अंदर 1996 में एच डी देवगौड़ा के समय ग्यारहवीं लोकसभा के अंदर आया था। उसके बाद में यह उन्नीस सौ अट्ठानवे अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार में आया था। फिर बारहवीं लोकसभा में यह अटल जी की सरकार में और तेरहवीं लोकसभा में यह आया था, लेकिन मनमोहन सिंह सरकार में महिला आरक्षण बिल था वो साल 2008 में राज्यसभा में आया था। यानी कि सबसे पहले इसको उन्नीस सौ छियानवे के अंदर, उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंदर और 2008 के अंदर भी इन बिलों को लाया गया था, लेकिन इनको लागू नहीं हो पाए थे, पेश किया गया था। महिला आरक्षण बिल को पास करते पेश करते हुए पीएम narendramodi ने बताया कि महिला आरक्षण को लेकर संसद में पहले भी बहुत कुछ प्रयास हो चुके हैं। उन्नीस सौ छियानवे से इस बिल को संसद के अंदर पेश किया जा रहा है, लेकिन इनको लागू किए नहीं किया जा रहा है, उसको पूर्णतः सहमति नहीं मिल पाई थी। लेकिन अब इसको पूर्णतः लागू करने के लिए भारत सरकार ने इसको संसद के अंदर पेश किया है। पीएम मोदी ने बताया कि संविधान संशोधन विधेयक प्रस्तुत कर रही है। इसका लक्ष्य लोकसभा और विधानसभा में जो ये नारी शक्ति वंदन अधिनियम है, ओनली लोकसभा और राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा की में ही महिलाओं की सीटों को 33% रिजर्व रखा जाएगा। नारी शक्ति वंदन अधिनियम सिर्फ महिलाओं के विकास की बात पर बात पर्याप्त नहीं है। हमें मानव जाति की विकास यात्रा में नए पड़ाव को अगर प्राप्त करना है तो राष्ट्र की विकास में यात्रा में नई मंजिलों को अगर पाना है तो हमें आवश्यक है कि महिलाओं के नेतृत्व में विकास में बल दे सके। यानी कि देश के विकास करने के लिए महिलाओं के विकास में भी हमें ध्यान देना पड़ेगा। इसके लिए महिलाओं में 33% सीटें आरक्षित रखी गई हैं। फ्रेंड, नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड, जो ये नारी शक्ति वंदन अधिनियम है वह जो लोग जो 2024 के अंदर लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं उनमें लागू नहीं होगा। यह नारी शक्ति वंदन अधिनियम जो नई जनगणना होगी फ्रेंड, नई जनगणना 2021 में होनी थी, लेकिन वह किन्हीं कारणों के कारण नहीं हो पाई है। जो 2000 जो नेक्स्ट जनगणना होगी उसके बाद से ये अधिनियम को लागू किया जाएगा, यानी कि जनगणना और डिलिमिटेशन के बाद ही महिला आरक्षण लागू होगा। लेकिन 2021 की जनगणना नहीं होने के कारण ये अभी 2024 के चुनाव के अंदर लागू नहीं हुआ, क्योंकि जब 2026 के अंदर संसद की सब सीटें बढ़ाई जाएंगी तब यह आरक्षण इस अधिनियम को भी लागू कर दिया जाएगा। फ्रेंड 2024 के चुनाव में यह लागू नहीं होगा 33% महिला आरक्षण बिल को। फ्रेंड तो फ्रेंड आपने हमने देखा कि यह नारी शक्ति वंदन अधिनियम के बारे में सभी महत्वपूर्ण तथ्य आपने देखे। फ्रेंड फ्रेंड वीडियो पसंद हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Study with Keshav YouTube channel study with Keshav और Telegram channel भी study with keshav है। Thank you so much.